वीडियो है फ्लश डोर की, तो कंप्लीट वीडियो देखना। अगर घर की कंस्ट्रक्शन करवा रहे हो तो फ्लश डोर ही लगवाओ, क्योंकि नई टेक्नोलॉजी नए इनोवेशन के साथ जाना चाहिए। इनोवेशन क्या है, मतलब एक खूबसूरती आपके घर को देता है और काफ़ी अच्छे डोर्स ये लगते हैं जैसे आप सामने देख रहे हो, ठीक है। तो फ्लश डोर का क्या होता है, मतलब आप कैसे बेवकूफ़ बन जाते हो, क्योंकि काफ़ी वेराइटीज़ मार्केट में अवेलेबल है और कुछ लोग घर पे बना रहे हैं अपने फ्लश डोर। तो मेरे ख्याल में आपको घर पे बनाना चाहिए। अगर बाहर जा रहे हो लेने तो क्या प्राइस में मिलेंगे, घर बनाओ, घर पे क्या प्राइस में आपको एक अच्छा फ्लश डोर बन के मिलेगा और क्या क्या चीज़ें ध्यान देनी होती हैं। सारे कंपनीज़ के नाम बताऊंगा किसकी आपको फ्लश डोर लेने चाहिए और भी काफ़ी चीज़ें। पूरा हम रेट एनालिसिस इसका करेंगे, फ्लश डोर में क्या क्या लगता है, कैसे बनते हैं। तो बहुत अच्छी इंपॉर्टेंट वीडियो एक ठेकेदार के लिए, कॉन्ट्रैक्टर के लिए, Civil Engineering के लिए, जहाँ घर की कंस्ट्रक्शन करवा रहे हो। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो, लेकिन उससे पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबा लो। पहले मैं थोड़ा आपको ओवरव्यू दूंगा सब चीज़ों के बारे में, फिर हम थियोरेटिकल पार्ट चलेंगे, यहाँ रेट एनालिसिस करेंगे लिख के, वो ईजिली आपको समझ आएगा। तो जो देखो, जब हम मार्केट में कोई फ्लश डोर लेने जाते हैं तो हमें वैरायटी मिल जाती है दो दो पच्चीस सौ से तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच, छः, सात, आठ हज़ार। तो ऐसे। और कब का, काफ़ी लोग बोलते हैं कि नहीं मेरे को सस्ता मिल गया यार फ्लश डोर, मेरे को तो पिस्तालीस सौ में मिला है, पाँच हज़ार रुपये में मिला है। वो तो मिलेगा ही, क्योंकि इसमें भी क्या होता है, तीन चार किस्म की आती है। एक हॉलो कोर टाइप होता है, सॉलिड कोर टाइप होता है, सेलुलर जो बोर्ड होता है। मेन कहानी सब किसकी है, जो अंदर बोर्ड यूज किया जा रहा है, जो लकड़ी यूज की जा रही है फ्लश डोर के, उसकी कहानी है। एक आता है hollow core. Hollow core hollow word से हमें पता चल रहा है कि उसमें क्या होता है, सिर्फ एक ढांचा बनाया जाता है पूरा लकड़ियों का, बीच में गैप होता है उसके, लगा लो 200 300 300 एम एम फुट फुट एम, मतलब अंदर से खाली होता है वो, बीच में बूरा भर दिया जाता है। तो जब वो खाली होता है उसके ऊपर चार एम एम की या तीन एम एम की प्लाई लगा दी तो दोनों साइड, और वो डोर तो सस्ता पड़ेगा क्योंकि अंदर उसके लिए कोई लकड़ी यूज हुई नहीं है। फिर आते हैं सॉलिड और सेलुलर। सेलुलर में क्या होता है, जगह थोड़ी कम होती है, उसमें भी जगह होती है, खाली होता है, लेकिन जो सॉलिड बोर्ड होता है उसी का दरवाजा, उसी का फ्लश डोर आपको बनाना है। सॉलिड बोर्ड क्या हुआ, उसमें पूरी जगह फिलअप होगी, वो भारी होगा देखने में। देखो बोर्ड को पहचानने का तरीका क्या है, उसका भारीपन। कुछ बोर्ड तो ऐसे भी बेकार लकड़ी से भारी कर दिए जाते हैं, लेकिन जो लकड़ी अच्छी होती है किसी बोर्ड में यूज हुई, वो कायल है या मिरांडी है या टी पाइन है, तो ये जो मोस्टली बनाया जाता है। देखो पहले इसमें होता क्या है, जो आपको बोर्ड लेना है ना उसका वेट चेक कर लेना, और आपको हमेशा डायरेक्ट पूछना है जो कंपनी ओनर जिससे आप वेंडर से लेने जा रहे हो कि ये सॉलिड कोर टाइप है कि सिंपल हॉलो या सेलुलर। कोई भी बड़ी अच्छी कंपनी होगी उसमें मेंशन होगा कि कौन सा है। इसमें वेराइटी होती है, कुछ होता है कि पानी से फूलेगा नहीं, कुछ होता है कि जे इसमें टर्माइट नहीं लगेगा, तो अलग अलग टेक्नोलॉजी से वो बनता है। तो आपको प्रॉपर अच्छा बोर्ड लेना है। और कंपनीज उसके लिए कौन सी है, ग्रीन प्लाई है, सेंचुरी प्लाई है, मेरिनो है, दुरेन है, प्रिक्की है। तो ये काफ़ी कंपनीज हैं जो ये प्रोवाइड करती हैं आपको अच्छा बोर्ड, और इसमें आपको वैरायटीज मिलती हैं, किस वैरायटी का आपको प्रोवाइड करना है।
आपको 18 एम mm वाला बोर्ड भी मिलेगा 21 एम mm वाला मिलेगा 25 एम mm, 30 एम हर प्रकार की आपको बोर्ड मिलना स्टार्ट हो गया। तो आपको सबसे पहले चूज ही ये करना है, जब आप बाहर कहीं दुकान पे बोर्ड लेने जाओ तो आपको सात हज़ार वाला या चार हज़ार वाला जो मिल रहा होगा वो शायद होलो या सेलुलर हो सकता है। अगर आप किसी अच्छी कंपनी के साथ जाते हो, क्योंकि वो जब बोर्ड बनाती है तो पूरे प्रोसेस के साथ होता है। अगर प्रॉपर जो अंदर इसके लकड़ी यूज होती है उसकी सीजनिंग नहीं होगी ना, तो जब सर्दियां या गर्मियां आएंगी ना तो वो जो बोर्ड होगा ना आपका थोड़ा बेंड होगा या लटक जाएगा या थोड़ा टेढ़ा सा हो जाएगा, तो वो दिक्कत आती है बाद में अगर आप सस्ते बोर्ड की तरफ जाओगे। तो आपको फ्लश डोर जो लेना है सॉलिड लेना है और ग्रीन प्लाई, सेंचुरी प्लाई या किसी कंपनी किसी कंपनी का लेना है, ये मैं मस्ट कहूंगा। ये बात होगी हमें जब बोर्ड लेना है तो क्या क्या चीज़ें ध्यान देनी है। और अभी हम बात करते हैं रेट एनालिसिस का, उसी में बाकी कंपनीज की चीज़ें भी मैं बात करूंगा आपसे। देखो, जब आप घर पे बोर्ड बनाओगे, खुद फ्लश डोर बनाओगे तो थोड़ा कॉस्टली पड़ता है, एक से दो हजार रुपये का फर्क पड़ता है। लेकिन मार्केट में क्यों आपको वो चीज़ छः सात हज़ार रुपये मिल जाए, क्योंकि वहाँ पे मास क्वांटिटी में बनाई जाती है और थोड़ा क्वालिटी में वो कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं, भले वो कोई ब्रांडेड कंपनी है, लेकिन आप घर पे क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करोगे। चलो शुरू करते हैं, कैसे आपको रेट इसका निकालना है। सबसे पहले जो मैंने डोर लिया, जो ये सामने आप डोर देखा स्टार्टिंग में, वो था तीन फुट बाई सात फुट का हमने वो डोर बनाया। तो अप्रॉक्स इक्कीस स्क्वायर फुट हमारा एरिया बना वो, कितना, इक्कीस स्क्वायर फुट। और जो मार्केट में अवेलेबल आपको बोर्ड मिलेंगे एक सौ डेढ़ सौ रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से, वो एक अच्छा बोर्ड है। उसमें वाटर रेसिस्टेंट भी होता है, एंटी टर्माइट भी होगा वो, और सॉलिड होगा। आपको एक सौ मतलब तीस से स्टार्ट हो जाते हैं, एक सौ तीस, एक सौ चालीस, डेढ़ सौ, वो डिपेंड होता है, ठीक है। तो डेढ़ सौ रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से हमने बोर्ड ले लिया, जो एक अच्छी लकड़ी से बना हुआ है, जिसमें कायल वुड यूज हुई है, जो उसका एक स्टीर होता है। स्टीर क्या होता है मैं आपको समझाता हूं। जब ये बोर्ड बनाया जाता है ना, तो उसका पहले बाहर का फ्रेम बनता है, उसको हम स्टीर बोलते हैं। उसके अंदर फिलिंग की जाती है, मतलब उसके अंदर पूरी लकड़ी ऐसे लगाई जाती है, ऐसे लगाई जाती है, तो उसको बनाया जाता है। तो ये इसमें कायल वुड, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है। यहाँ यहीं पे हमारा सब कुछ, हिंजेस यहाँ लगनी है, हमारी डोर लॉक यहाँ लगना है, तो यहाँ लकड़ी अच्छी होनी चाहिए, तो वो चीज होती है। वो सेंचुरी प्लाई में आपको मिल जाएगी या आपको ग्रीन प्लाई में मिल जाएगी। और ये जो सामने डोर आपने देखे सेंचुरी प्लाई से बने हुए, डेढ़ सौ रुपये स्क्वायर फीट था। तो चलो बोर्ड का खर्चा हम निकाल लेते हैं पहले, कितना आएगा। डेढ़ सौ रुपये पकड़ लिया मैंने स्क्वायर फीट, एक अच्छा बोर्ड हम लेने जा रहे हैं, डेढ़ सौ रुपये पर स्क्वायर फीट है, आपको एक सौ बीस, तीस, चालीस ऐसे मिल जाएंगे। इक्कीस स्क्वायर फीट हमारा एरिया था। आपका दरवाजा जितना भी हो, आपका साढ़े तीन फुट का है या आपका चार फुट बाय सात फुट का है, जितना भी आपका दरवाजा हो। और ये हमने जो बोर्ड लिया था, ये लिया था हमने इक्कीस एम एम ये बोर्ड था।
ठीक है, कितना 21 एम mm ये बोर्ड था, वो हमें पड़ा था तीन हजार एक सौ पचास रुपए का। आप जो भी बोर्ड यूज कर सकते हो, लेकिन सॉलिड बोर्ड यूज करना, ये वर्ड जरूर याद रखना। फिर जो लैमिनेट रहता है, माइका रहता है, हमारा दोनों तरफ आगे भी माइका रहेगा, पीछे भी माइका रहता है। तो उसके लिए देखो दो शीट्स आपको चाहिए, इसमें वेस्टेज निकलती है, इस बोर्ड में से वेस्टेज निकलेगी, इसमें से वेस्ट नहीं निकलेगी, लेकिन दो शीट आपको माइका की चाहिए। जो फ्रंट रहेगी, आप एक अच्छा कलर जो भी आपको सही लगता है आप यूज चूज कर सकते हो। मतलब नौ सौ रुपए से स्टार्ट हो जाता है, फिर वो थिकनेस के ऊपर डिपेंड होता है और उसकी शाइनेस के ऊपर वो धीरे धीरे बढ़ता रहता है। तो ये जो बोर्ड सामने आप देख रहे हो बारह सौ की शीट है वुडन कलर की, ये हमने यूज की। आगे पीछे यूज की थोड़ी सस्ती थी, ठीक है, मतलब पीछे के लिए आप व्हाइट भी यूज कर सकते हो, जो आपको सही लगता है वो आप पे डिपेंड होता है। फिर जो फेविकोल, एक डोर को बनाने में फेविकोल अप्रॉक्स दो केजी फेविकोल लग जाता है। कितना? दो केजी। हमने दो सौ रुपया उसका रेट पकड़ लिया फेविकोल का, क्योंकि मास क्वांटिटी में ले रहे हैं तो सस्ता हमें पड़ेगा वो। फिर जो हिंजेस हैं, कब्जे हैं, तो वो हमने चार नग लगाए पांच इंच वाले कब्जे। तो आपका अगर सात फुट दरवाजा है तो चार या पांच, चार नग बहुत होते हैं, लेकिन इसमें आपको ध्यान देना, क्वालिटी ध्यान रखना, एस एस के लेना, ग्रेड देख लेना, तीन सौ सोलह ग्रेड हो, एस एस के लगाना, क्योंकि ये वेट के हिसाब से होता है, तो वो ध्यान रख लेना। ऐसे आपको साठ सत्तर रुपए का भी मिल जाएगा पांच इंच वाला, लेकिन उसकी क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज करना, प्रॉपर एस एस का लेना। तो चार नग चार सौ सौ रुपए का हमें एक पीस पड़ा था, चार सौ। मैंने जो भी मटेरियल इस डोर में यूज किया प्रॉपर क्वालिटी के साथ मटेरियल है, कोई ब्रांड में हमने कोई पीछे नहीं किया। टी बोल्ट जो चिटकनी रहती है, दो नग हमने चिटकनी लगाई, सौ सौ रुपए की चिटकनी थी, दो सौ मतलब नौ नौ इंच की वो चिटकनी है, काफी अच्छी एस एस की चिटकनी है, वो लगाई हमने दो सौ रुपए की। जो इसमें लॉक यूज किया हमने वो बारह सौ का लॉक है, आपको पाँच सौ से छह सौ रुपए में भी लॉक मिल जाएगा, लेकिन एक अच्छी कंपनी हमने इसमें यूज किया, हेल्टिक का, एफल का। मतलब अगर आप ब्रांड के जो ये हार्डवेयर का सामान लेना ना, हेल्टिक या हेफल, केटीएम, इनके जो सामान लोगे काफी अच्छा है। फिर जो स्टॉपर हमने यूज किया, एक नग लिया हमने मैग्नेट वाला एक सौ पचहत्तर रुपए का, इसमें भी आपको काफी वैरायटी क्वालिटी मिलेगी। स्क्रू अप्रॉक्स जो भी लमसम चीजें लगी, स्क्रू, कीले, टेप, मतलब जो माइका चिपकाने के लिए टेप, तो सौ रुपया हमने उसका खर्चा पकड़ लिया, ठीक है। फिर जो हमने इसमें डोर में प्रोफाइल यूज किया, आप कर सकते हो नहीं करनी है, जैसे डोर के जो डिजाइन होते हैं, जो आपने देखा ये एल्युमिनियम की पिन्स लगी हैं, तो इनका लेबर चार्ज अलग होता है, लेकिन इसी में मैं बता दूं, हमने ये दो नगल इसमें लगी, अप्रॉक्स वो दस फुट बाई दस फुट की आती है, तो तीन सौ रुपये उसका मैंने पकड़ लिया, ठीक है। फिर इसमें प्रोफाइल में और महंगी होती है, कॉपर की काफी महंगी होती है, फिर ब्रास की, मतलब अलग अलग आती है, ठीक है, सॉरी कॉपर की नहीं, तो प्रोफाइल, प्रोफाइल हो गया। वेस्टेज हमने पकड़ ली, सब चीजों में थोड़ी बहुत वेस्टेज रही, दो सौ रुपया उसका पकड़ लिया, तो आठ हजार एक सौ पचहत्तर रुपया हमारा मटेरियल लगा किसको, डोर बनाने में। एक अच्छा क्वालिटी के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं, वो डोर हमारा बना। अगर हम यहां सस्ता करते जाएं, अभी फ्लश हमने जो बोर्ड लिया वो एक सौ बीस रुपए का लेंगे तो दो हजार, मतलब हमारा ना छह से सात हजार रुपए में एक अच्छा डोर बन जाता है, फ्लश डोर। अभी हम जोड़ते हैं इसमें लेबर चार्ज। लेबर चार्ज क्या है आपका, कई जगह ले रहे हैं आजकल पचहत्तर रुपए, अस्सी रुपए, कई जगह सौ रुपया भी ले रहे हैं पर स्क्वायर फीट फ्लश डोर को बनाना और लगाने का। तो हम पचासी रुपए रेट पकड़ लेते हैं। हमारा इक्कीस स्क्वायर फीट का डोर था अप्रॉक्स सतारह, मतलब अठारह सौ रुपया हमारा फिक्सिंग और मेकिंग चार्ज लग रहा है। ये मिनिमम रेट है, ये रेट बहुत ज्यादा हो गया आजकल, तो ये सौ रुपया ही पकड़ के चलना, सौ डेढ़ सौ। तो ये हमारा कुछ सत्रह अप्रॉक्स हमारा दस हजार रुपए का डोर तैयार हो रहा है, एक अच्छा डोर, फ्लश डोर एक अच्छा कितना दस हजार रुपए का हमारा रेडी हो रहा है। तो यही है, अगर आप मार्केट से लोगे ये काफी सस्ता मिल जाएगा आपको, सात से आठ हजार रुपए में या छह हजार से सात हजार रुपए में डोर मिल जाएगा, लेकिन उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं हो सकती। तो आप घर पे बनाइए, आप एक अच्छा डोर बना सकते हो। बाकी इसके रिलेटेड और कोई डिटेल चाहिए हम वीडियो लेंगे, बस आपको कमेंट करना है। Thank you guys.